हेलो नमस्कार दोस्तों, NCRB ने अपना 2022 का रिपोर्ट जो है वो जारी कर दिया है और आपको पता होगा कि NCRB जो भारत में टोटल क्राइम होता है एक साल के अंदर, उस पर प्रतिवर्ष अपना रिपोर्ट जो है वो प्रकाशित करती है। तो इस वीडियो में हम खास करके महिलाओं से संबंधित क्राइम के बारे में जानेंगे। आपको जानकर हैरानी होगी कि 2021 में 4,28,278 महिलाओं के साथ क्राइम के जो हैं वो केस आए थे, जिनमें से 31,677 महिलाओं के साथ बलात्कार के केस आए थे और 75,337 अपहरण के केस आए थे। ये संख्या आपको चौंका देगी क्योंकि आपको आए दिन कुछ ही घटनाएं ऐसी सुनने को मिलती होंगी महिलाओं के साथ बलात्कार के और अपहरण के, लेकिन 31,677 महिलाओं का रेप एक साल के अंदर, 75,376 महिलाओं का अपहरण एक साल के अंदर, ये दिल दहला देने वाला आंकड़ा है। अभी तो ये वो आंकड़े हैं जो संज्ञान में आ गए, ऐसे न जाने अनगिनत लाखों मामले संज्ञान में आए ही नहीं होंगे, किसी को पता ही नहीं होंगे हमारे सामाजिक व्यवस्था के कारण। चलिए अब इन आंकड़ों के कुछ तथ्यों की बात करें तो आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अपराध की महिलाओं के खिलाफ सबसे उच्च दर जो है वो असम में है। सबसे ज़्यादा महिलाओं के खिलाफ अपराध के जो मामले हैं वो यूपी से आए हैं, उत्तर प्रदेश से आए हैं। यानी कि 2021 में उत्तर प्रदेश में टोटल 56,083 महिलाओं के साथ अपराध के केसेस आए थे। सबसे ज़्यादा बलात्कार के जो मामले हैं वो राजस्थान से आए हैं, यानी कि राजस्थान में 6,337 बलात्कार के मामले 2021 में आए थे। सबसे ज़्यादा अनसेफ, असुरक्षित कोई स्टेट है या फिर महानगर है महिलाओं के लिए तो वो दिल्ली है, यानी कि दिल्ली में क्राइम महिलाओं के खिलाफ चरम अवस्था पे है। और सबसे कम अपराध की यदि बात करें कहाँ पे होता है तो वो नागालैंड में होता है, जहाँ पे महिलाओं के खिलाफ अपराध की दर मात्र 5.5% है। ये जान करके आप लोगों को अपने समाज के मुंह पे तमाचा मारने का मन करेगा कि हम लोग इतना खुद को विकसित और धार्मिक बताते हैं, सभ्य बताते हैं, लेकिन जो आदिवासी इलाके हैं, STs SCs वाले इलाके हैं, वहाँ पे महिलाओं के खिलाफ अपराध जो है वो 9 के बराबर है। और सबसे ज़्यादा अपराध उन्हीं इलाकों में है जहाँ पे हमारे जैसे सभ्य समाज के लोग रहते हैं। आंकड़ों पे गौर कीजिए, भारत में प्रतिदिन 86 प्लस महिलाओं के साथ बलात्कार होता है, 86 प्लस, यानी कि हर घंटे 3 से ज़्यादा महिलाओं के साथ भारत में बलात्कार होता है। प्रतिदिन 206 से ज़्यादा महिलाओं का अपहरण होता है, जिनमें बच्चियां भी शामिल हैं। हमारी सरकारें, हमारा समाज बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ जैसे न जाने कितने नारे, कितनी योजनाएं चला चुका है, लेकिन हमारे समाज की हकीकत ये NCRB की रिपोर्ट बयां करती है। वो भी ये कुछ मामले जो चुनिंदा मामले हैं उनको इसमें शामिल किया गया है। हमारे समाज की संरचना ऐसी है कि यदि एक लड़की के साथ अपराध हो तो वो खुद ही नहीं बताती है किसी से, उस मामले को छुपा लेती है वो, क्योंकि समाज उसी लड़की को हेय की नज़र से देखेगा।
ये हमारे समाज की घृणित मानसिकता है। और यदि लड़की कोई हिम्मत करके अपने फैमिली वालों को बता भी दे तो फैमिली वाले समाज के डर से ये मामला बाहर नहीं आने देंगे। और यदि फैमिली वाले अपने बच्ची को न्याय दिलाने के लिए थाने जाने की बात करें तो हमारे समाज का पंचायत बिटोर करके और इस मामले को दबाने का प्रयास किया जाएगा। और यदि कुछ मामले, कुछ परिवार अपने समाज से लड़के चले भी जाएँ थाने पे, तो हमारी पुलिस व्यवस्था इस मामले को दबाने का प्रयास करती है। और यदि मान के चलिए कि अपना समय, अपना पैसा और अपने जान का खतरा मोल लेने के बाद यदि उस परिवार को, उस बच्ची को न्याय मिल भी जाता है, अपराधियों को सज़ा हो भी जाती है, तो गुजरात जैसे सरकार के लोग उन अपराधियों की सज़ा माफ़ कर देते हैं। ये स्थिति है हमारे देश में न्याय की। आप लोगों को यदि टाइम मिले तो NCRB की रिपोर्ट आपको नेट पे मिल जाएगी, जाके उसको डाउनलोड कीजिए और पढ़िए ज़रूर। इससे वास्तविक जो क्राइम की स्थिति है भारत में, महिलाओं को लेकर के जो हमारे समाज में जो कुछ भी चल रहा है, जो कुछ भी हो रहा है, उसका एक छोटा सा हल्का सा खाका ज़रूर आपको देखने को मिलेगा। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही एजुकेशनल और सोशल अवेयरनेस से जुड़े वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।